नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। करें लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। हमारे चानल को मारे चानल को सब्सक्राइब करें। हाँ, हालो, सुनो तो, तुम्हारे हो रहा, हां, मैं तरूर पूंचूंगी, जो पूझा है, तोा आप वहां नहीं बहुत क्यूट लग रहे हो, मैं आप तुम अच्छा में तुम इस दिशा में क्या कर रहे हो, शकल तुम शरीफ नजर आते हो, ईलादा क्या है तुम्हारा, शर्म ने याती तुम्हें गलती हो जिए मेरे पास बहुत कम है तुझे जाना अमेरिका इतनी थोड़ी और इतनी चोटी थी जोडूरी बेटरे तुम मुझे देदे कोड का फैसला भी रज़ है और वकील को जबान दी एए मे नहीं तो तू जवान की बोली लगा वकीलक को पईसा इकर ठा करने के लिए बोल ला अ मैं यह पैसा नहीं दूँगा तू यह पैसा कोड के चरी पनी मी लगा रहा तू यह नहीं रहा? को गलत बोल रहा है तु शिक्षक देश का भविष्य बनाता उसका वर्तमान देश नहीं बिगाड सकता मुझे एक यह निएक यह समी लोग जीतेंगे और जैसे कोड़ा मानी नुक्सान भरभाई करेगा में तेरी पाई-पाई चुका के टुका जो थर्टी थाउजन्ड हो गए पता है तुझे आर्यू अंडर्शेंड नियु अंग्रेट फुल टु यो अरे तकलीम में उठाओ पैसा में कटा करो ग्रेट तु हो गया अरे ग्रेट फुल वोल रहा हूं तु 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 ग्रेट वा मैं को नुआ फूल यह मेरे परिबार के रक्षा और उसकी जीत की फीज तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो नहीं बल्के मैं माफी चाहता हूं कि कल कोट का फैसला है और मैं फीज आपको आज दे रहा हूं मास्तर जीने मेरे बच्चों को पी पढ़ाया है गुरु दक्षिना देने का आप भा ग्रडुस जीजा तुम्हारे घर में रहकर तुम्हारे पिता जी के खिलाब केस लड़ रह चाहस्य आज्ञतर साल बाबूजी ने उनकी समाज में पेंचेन और ना इके लिए संगर और उपरसे तुम इपनों को साथ नहीं दे रही हैं कंग कल कोर्ट में फैसले का दिन है जी जू चाहें तो केस छोड़ सकते हैं समझाना जैना उनको अरे जीपा आपने तो मुझे भीश्व पिता में बना दिया बाबजी वो कैसे दर असल जीत मैं आप ही की चाहता हूं लेकिन लड़ना उस्कूल के तरह से पढ़ रहा है प्रफेश एडवाइजर की जरूरती तो इस पोस्ट के लिए आप ही ने मुझे चुना था है और अपनी बेटी के लिए भी मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है विनाएक तुम अपना फर्ज निभाओ मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं तो बाबुजी दीपक को भी समझा यहने स ना समझ है तुम्हारे अंदर के महापुरुज को समझ नहीं पा रहा है उत्तम भाई आप बॉम पे बैठे हैं और भाई घर की बात कर रहा हूं जमीन के भाव जो है सब मालूम है आपको यह बताइए कि आज की तारीख में उस घर का दाम क्या होगा पंद्रा करोड क्या पंद्रा करोड करोड जितनी जल्दी हो सके घर बेच दीजे वाले का कोई बरुसा नहीं रस्ता चोड़ा करेंगे फ्लाइवर बनाएंगे तो दाम जो है वो ठुस करक भाईया चाए संप्रे का जूस प्यार की टंकी ओर फ्लो हो रही है काम की बाते करो ना अच्छी कि निशिए मेरे लगने से क्या होता है कि पलानी कि रूब आगर के घर बेचने की बाद दोबारा मत करना कि बार अच्छी किमत दे रहा है बाबू जी ने इस घर की नीव खुद अपने हाथों से डाली थी यह घर उनके पैसों से नहीं खोन पसीने से खड़ा हुआ है यह यह कमरा जहां पर हम लोग यह सब बाते कर रहे हैं यह कभी मैटरनिटी रूम हुआ करता था यहीं पर हम सब पैदा हुए मा ने यहीं नूरिया सुनाई जब भी मैं यह सोता हूँ बड़ी मीठी नीद आती है मेरे लिए घर अन्मोर है मैं इसको किसी कीमत पे नहीं पेश सकता मालविये मेमोरियल हाई स्कूल के प्रिंसिपल श्री उंकारनाथ जी ने अपनी रिटायर्मेंट के छे साल पहले एक लाइबरेरी बनवाई ये काम विद्यार्थियों के हित में था लेकिन स्कूल कमिटी के फैसले की रह देखे बगैर उन्होंने ये लाइबरेरी बनवाई और स्कूल को 20 लाग का नुकसान उठाना पड़ा इस नुकसान की भरपाई करने के लिए स्कूल कमिटी ने श्री ओंकारनाथ जी की छे साल तक की मासी काय, आज तक की पेंशन और प्राविडेंट फंड कुल मिला के जो रकम आज की तारिक में ब्यास सही 10 लाग होती है स्कूल के पास पैसे ना होने का कारण बताते हुए दी नहीं मैंने स्कूल के 7 साल के जमा खर्च को गौर से पड़ा है जिससे ये बास साफ जाहिर है कि स्कूल के पास पैसा है नहीं इस दियों कारनाथ जी स्कूल की तरफ से जुद 10 लाग रुपे मांग रहे है वो देना सचमुच नामुम्किन है लेकिन कोई स्कूल कमेटी किसी शिक्षक को उसकी मा सिकाय, पैंशन और प्राविडेंट फंड से वंचित नहीं रख सकती माफ कीजिए यूर आप खाली किला से पानी पलाने की बात कर रही है स्कूल कमेटी के कानून तोड़ने के जुर्म में उल्टा शिल ओंकार नाजी को हमारी नुकसान भरबाई करनी चाहिए कम से कम 25 लाग क्योंकि सारे पैसे लाइबरेरी में उड़ाने के बार स्कूल की आर्थिक हालत जो बिगड़ी है वो अब तक सुधर नहीं पाई हिसाब आपके सामने है आप देख लीजे आप गंगा उल्टी बहाने की कोशिश ना करें विनाइक जी पैसा नहीं तो ना सही पैन के जगार पैंसिल इस नयाय से स्कूल को उतनी ही खीमत की कुछ प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी ये अदालत का फैसला है कि स्कूल के पास क्या प्रॉपर्टी हो सकती है जैज साब कूर्सियां केबल्स ब्लाइबोर्ट शॉक्स चाहिए है इसाहिक जगे बस देंगे ये कैसा ने आये अले चाहिए एक हाथी लेकिन हाथी नहीं हैं तो क्या हाथी के बजन के चुहे देंगे यह अजीब है न यह कामदंदे के लिए बस दे रहे हैं यह वह बस दे रहे हैं जो चलती है अधालत का फैसला मुझे पागल की हसी जैसा लगता है जैसे पागल हमारी तरफ जे के हसता है और हमें मालूम होता है इसकी हसी का कोई मतलब नहीं सालों साल कोट में चपलें गिसने के बाद और इतना सारा रुपिया लगाने के बाद हमारे हाथ के आया एक बस बस फिर तुम को बहुच गया, तुब लेट की बात करना है, जो सामने पड़ी है, यह रेक, यह, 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 मानने मेने बस बेची और मुझे पांच लाख रुपए मिले, इसमें से एक लाख रुपए फिर से मैने तुझे दिये, एक लाख रुपए मैने वकील को दिये, हाँ, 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 ह देंगे बस विखे की तो पैसे आएंगे और लगे हाथ तीन इस्सों में बढ़ जाएंगे कभी कभी सोचता हूँ कि देवी देवताओं की तरहे मेरे तीन-तीन हाथ पैर होते एक आख यहां एक हाथ यहां एक टांग वहां तो बांटने में आसानी होती कि तुम्हारे वो फर्नीचर वाले बिजनस का क्या हुआ बाबुजी सुना आए अशकल ठेकेदार लोग बगर पर्मिशन लिए पेड़ काटने लगे हैं बात समझ में नहीं आई मेरे उसके पहले जूनियर कॉलेज में पढ़ाने जाते थे वो भी छोड़ दी वो दो आप तो जानते ही है न ये लोग तनका देते थे हाथ में साथ हजार रुपे और दस्तकत करवाते थे पंद्रा हजार पर और जब मैंने तकरार की तुन्होंने करार कैंसल कर दिया जी अब तुम्हें एक और इम्कान देना है राजश्रिक रुट जिवा देखना है रहे वो नहीं यह यह नीचे रूट पर्मिट सोना वड़े से रतना कर चौप तक यह किसलिए बस के लिए पर बाबुजी मुझे इस बिजनस के बारे में कुछ पता ही नहीं है पानी में गिरोगे तो तैर ना सीख जाओगे देखो मेरी बात मानो बस को बेचो नहीं बस को चलाओ थोड़ी आमदनी थोड़ी लोगों की सुविदा और फिर अपने हिसाब से मुझे लगता है ये काम तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा आपका है नहीं हमें आपकाहिए ठीक है डेख एक बस के अंदर साथ सीटे शती ऑर न एंब्स के अंदर कम-से कम 10 रूपया तो उससाब स्ट बर बस पुरी हो जो जो गे थे शे कर दो एक वस के अंदर एक स्टिफ का मिल जाएगा तो तो उससाफ से देखा जाए अगर को दिमेश गंटे 24 गंटे में गरम से अटारा गंडे तो गैम करेंगे तो एक क्रोपे तीन से भागा कार किया तो उससाफ से दिन में छे दुटा पुजेगे और मोटा मोटा संजा गणित पमना इसा कदा रखीक नहीं था नहीं था ना अबर वाल कितना होंगा अअबर्य तु सवाज़ी करोनुरुपय के जो गाड़ जना अमेर्का आँ करोनुरुपी कि अमेरिक जब गेंगा ऑगा अगा अगे अज आगए अगे घूरी से पेड पोजा खरिके निले जानेगए बस ले जानी है आगे चलिए यही बस है ये गाड़ी है कबुतरों की जाड़ी और इसे इतना बेल से क्यों सजा रखा है जिंगा लाला हुग की शादी की वाराद निकल रही है क्या ये वो बस नहीं हो सकती दीपक आप प्रिंसिपल साब को फोल लगाओ देखो एक ये वही बस है जो विनायक अग्रवाल ने आपको देने को बोला है दो प्रिंसिपल साब आज छुट्टी पर हैं तीन आप जल्दी से यहां साइन कीजिए और चार मास पिटी मास पिटी करव सब्सकी चूडया भी नहीं खरीट भाऊंगा मा के लिए जह अब सब्सक्रभ हैं थे कुछ भी नहीं है उससे कुछ भी नहीं अच्छा है ना अच्छा है क्या कर jagmark कचêu है? टो कपा किरूग रह ए यार मैने फोलडिंग सोफा देगा था फोलडिंग बस तो पहली बार देख रहा पर इसमें पेखिया भी नहीं है कम से कम सकॱ्क पय तो देना शाहिए तो प़िए तुमकियों कैट lahi कर लूंगा अपने आपकी आप समझ में आया कोट में बस देने के बाद भी वो जीजु इतना मुस्कुरा क्यों रहा था ये सब तेरे जीजु का क्या दरा है जीजु का धर्दर के पागल हो जाए अब इस किसनारियल का क्या करूँ अपने सर में अपने घर में अधना तेरा दस तेरा अरे एक बार बोला ना दाश्ट अच्छा थेरा इतने हो जाएगा ना यह तेरा मेरा कम ज्यादा के बात नहीं है उपर वाला बचा है आप पहली पैसंजर के भीड में निकाल दूंगा इनका मैं करदा चुबा दूंगा लाओ बचा लेरा मालिक हाँ चला किता मामें ने पापा से बस के लिए एक नाम पुछा उन्होंने का कुछा जला है बचला है तो मेरे पापाने भी कहा चल एक बात समझ में नहीं आती बाबुजी ये दोनों बार बार तरह तरह से मेरी बेज़ती क्यों करते रहते हैं उनके चल को छोड़ तू अपनी अकल से चला-चल सुपब कि मिल गया ना काम्याभी कर रास्ता उन दोनों ने कहा चल आपने कहा चला-चल तो बस का नाम आज से चल चला-चल अच्छा है सबके चेरे खिले हुए है आपका मुग क्यों लटका हुआ है परे भाई की बस शुरू हुई है सरा खुश रही है ना तेरे भाई की बस शुरू हो रही है तो क्या मैं आच्छू इस तो आप आप यहां पूला रहा है पूला ना च्छाँ आपके आपके यहां क्यों अर्टी वहां चल यहां क्यों कर रहा है तो आटीयो ऑफिस से फिटनेस सर्टीफेट लेना ही ना तो विव टेंड को मसका मारते हैं तो यह नारियल तो इससे फुड़बा देते हैं अच्छा मतलब कि इस देने से संतुष तो जाएंगे आराम से गुलना कि अधिन नारियल ब्रोकर दम क्यों सूख रहा है नम लगाकर फोड़ दो नारियल तुम भी परिवार का हिस्सा हो नारियल प्रोकर दो भी आरियल तुम भी आरियल प्रोकर नारियल तुम है पजरंग बलीट Don't save us, चुमो, don't save us, गुंबुनाओ, don't save us दो दिन की है सिन्पे गारी, खत्म नहो जाएक कहानी, बस में खर लो, बस में खर लो, आनी चानी है जवानी Don't save us Don't save us, don't save us, don't save us Don't save us, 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 no चार दिन की चान्द भी है फिर अन तेरी रात है मुझको कैसी परवायारो बस चुमेरे साथ है दो दिन की है सिन्पे गारी, खत्म नहो जाएक कहानी, बस में कर लो, बस में कर लो, आनी चानी है जवानी Don't save us, Baba, don't save us नाचो, don't save us गाओ, don't save us जुमो, don't save us गुंगुनाओ, don't save us दो दिन की है सिन्पे गारी, खत्म नहो जाएक कहानी, बस में कर लो, बस में कर लो, आनी चानी है जवानी Don't save us, don't save us, don't save us Don't save us, don't save us शीप में होंग, कि ट् ÓÁLर AU Sब handicap, कि दालर भाउंग, और नहोंग, लो, इ Alors Nest, और कि ए, बस में realistic कानी है कर दो कि लिए सिन्गाने हो जाये कहानी बस में कर लो बस में कर लो अनी जानी है जवानी टो जी बस जी यजिड दो जी बस कर दो जा खालो! फालो! फालो! मैं पेसित प्रोकन! कोई लए इन जिन जैसे थो लोग फेक रही है को तो मैं फिटनेस सेटिटिफिकास जई पैले इस फिट जर बाओ! तो मैं अलो! कि ओ कि अको घो कि अ. कि व जो फेकि नवेवाटन कि अालो! कि वालो! कि वालो! कि अ वालो! कि अुआ प्रोकन! और मैं रपास! मेर पास्पूर्ट मेर ! हुआ हुआ तुझे तो मैं को ते के मौत मारूंगा क्या हो गया अब बुझे बोला न तो चीटी की तरह मसल दूगा नहीं आ मैं नहीं और तू भी क्यों नहीं तू मेरे दोस्त है इसकी यह इसी किता इसी किए इस अबे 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 गयर किता ले जा रहा कॉंसे गयर से गाड़ी चलाओंगा अब üçञ करें कि अब और रहां करें। एदेड़ और इस फल्दल शुग है कि अब तरस्थ्थ्थ्थ्थ और और न ककरें। कि अगे ले गाड़ी सुन्दर कि अरे अरे ट्रैफिव जाम क्या सब पूछ रहे गाड़ी हटा भी यहां से सलाम साब हैपी वेलेंटाइन डे अपाड़ी हटा तु पहले क्या बाएको वाइप सारी गल्फरेंड सब ठीके ना अरे बार बच्चों को पूछ यार मेरे बाल प पासपोर्ट चुवा पहले अरे उसमे पब्लिक का दोशन तू गाड़ी आठा अरे लेकिन मैं क्या करूं वो मार्ने को भागा है नहीं वो मेरा दोस्त की बात कर रहा है तु गाड़ी आटा पहले और लेकिन वह आएगा तब निकलुगा ना वह तो घरे लेकर भाग गयु कि अब तक साल को जाए नहीं मार दूगा तब तक टारे मेरे सपने बर्बाद कर दिया जाहां हो गया वह इस्पेक्टर साफ बढग रहे हैं लिवर दे मुझ पुछलने लिवर चाहिए अब वह इस्पेक्टर तेरे मुं में आठ डाल के तिरा लिवर भार ने लिवर ने कर दो यह अब इस जा चबसुए को कि कि अंसे ड्राइब्र कंड़क्टर की पोस्ट के लिए एन देशिक आबादी के प्रपोरेशन में है इस अब है पिर भी मैं सोचता हूँ कि इतने लोगों में दो आज में किस लेक्ट करना बड़ा मुश्किल है अरे बहुत सिंपल है इजी है जो हमें दस अजार देगा हम उसे काम देंगे दाम नहीं तो काम नहीं मजदूर अगर मालिक के मूँपे पगार मारेगा तो उसकी नियत काम करने के निए पैसा वार निकालने के होगी और उसके काम में आत्मा और जान नहीं रहेगी और मुझे लगता कंपनी चलती है मजदूर की महनत और इमानदारी से आप तो बहुत दून निकल गए ठांबा विंतिया है पगार नहीं डिपोजिट डिपोजिट वो भी बहुत गलत सिस्टम है गरिवों के साथ बहुत बुरा हो रहा आज भी उनकी मिले तोड़ दी आती है वहाँ पर पबना दिये जाते है रस्ते से किरानवाल की दुकार हटा दी जाती है वहाँ पर होड़िंग अर इतनी कुरवानियों के बाद उनके साथ इंसाफ हो रहा है या नहीं हो रहा है किसी को पता ही और ऐसे में मैं उनसे पैसे लूँ एस क्यूं करूं कि तुने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है यहाँ पैदा होने का हम सब करते हैं यह कस्टर्ड है बिजनस का मैं कंगी क कि हम लोग अपना बिजनस बढ़ाएं जी जाजी आगे बढ़ाएंगे बिजनस जोर्दार शुरुवात हुई आपकी है गुड या पेरी गुड अच्छा मेरा सुझाव है हालाग मेरा सुझाव तुमारे लिए बिने टेकट का स्टैंप पेपर नहीं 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 तो फिर मे क्या हुआ क्या कर रहा है यह उसके विस्दर का लॉस हो गया कौन है को नहीं यह लूग रेगस्तान की सालकों पे 20 साल का एक्सपीरियंद आर्मी में भी काम किया है कडी नजर फूर्तिला दिबाग लोहे जैसे हाथ स्टेरिंग पे एक डम स्मूथ अलसा है अपना ड्राइ अपने स्कूल के पुराने चैप्राशी का बेटा बाबुजी ने गनेट पनाई इसको अच्छा हसा नाम है हाम है हरिला गुड और ऑफिस का काम सबालने के लिए मैं हूँ जिंदा अभी तक इसलिए मेरे पेट पे लात और दिमाग में घूसा मत मारिये प्लीज ओके तो य है कि वोल का रतना के चौक उस बस को फालो बरो उसको और टेप पस कर लेला हुआ है क्या जल रही है जास्ते बंडी जी नमुस्टे करो चलो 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 बच्चे आराम से स्कूल आजाए दरेंगे यह भाइसाम जो खड़े वो यह आराम से आफिस पोजागे का पुजारी जी भी दुनिया अभर का फुजा पाट किया अपनी बस क्या चलिये कई जिन्दीगिया सबर जाएंगे बिलकुल सच पाभूजी ने ठीक आ था ता ये काम मुझे बड़ी आला तू खुश है ना मैं भी बहुत हुश हूँ हुश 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 हु है हम जो बस घाए हुश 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 हो सच फ साता जवाली में जोता तक से ने में वाली हुश आई पुशल अब तो इस रूट पर आना लगा रहेगा पहले दो बच्चे पिछे बच्चे बच्छे वाटेवर रहे बस को टेक कर ले है इस जेम्स ऐंड कि शेखोन के चया के लिए वो data क्या नूंक आए यहाणने बस फ्रक्रावे वरी रॉक नाñas घ। अधिक कि इसद्र के शाखे जडूरे उडरब शयाए अधिम्री और आ furषण और यहाणने बस कमले यहां हां . च्छाफ ? है टिकिट के लिए इतना लंबा क्यों बढ़िया है बढ़िया है लगे रओ भाई लगे रहो लाइनमें और क्या बात है लगता है पहले ही दिन बस ने busynes टॉपघियर में डाल दिया अउने मां रत्नाकर चौक तक एक बीकाट दूर तक हमारे लाके के लोगों को बहुत रहत वुली है थांक यू था बुरा नम दाइएगा पायल इन पायते शोनावाडी से रतना करचोक यूथाटल्स पाइसे आप और लिए एक टकेट कारणी के लिए पुरा है ज्युक पेपल लिख वारा है टिकेट ने गाड़ रहा हूं कंसेशन दे रहा हूं आड़ी काड़ी तो कर रहा हूं बैट की सिस्टम से अरे यार आजकल हर बड़े धंदे वाले कंसेशन दे रहे हैं कम से कम देश को चमकाने वाले लोगों को तो कंसेशन देना बड़ेगा ना स्टुधेंट्स बुजुर्ग मिलिट्र ओफिसर्स नहीं वाले एक साल में एक बस से एक करोड का जुगार करने वाले हैं अईसा तूने गिनवाया था बरे बाजार पागल हो गया था तो हमाई मैं यह कंसेशन हमारे जुगार की कमर तोड़ देगा यह खेरा तभी के अभी बंद कर हैं इसे लोग कतार में खड़े हैं मार मार के तार तार कर देंगे तुझे आप अपना उड़क पतर आमीन पजान पतर लाई हैं नहीं क्योंकि मैं प्रिंटिंग प्रेस में आप्रिंटिस काम तो सीखी रही है हम जिंदगी बर कुछ ला को सीखते रहते हैं हम अंग्रेजी सीख रहें यह धन्दा सीख रहें आपको मालूम है एक बारी किस कुरू गरिजाले से कितना बड़ा नुकसान हो सकता है वो तो मैं देखी रही हूं क्या देख रही हूं तुमें से आपके तरफ देखूंगा ही नी है अब आप जाहिए लौ स्टूडेंट नो कंसेशन जाहिए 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 पर चिलाने की कोई जरूत नहीं है तुम्हारी मालिक ने नई स्कीम खोली थी इसलिए आई थी कोई भीक मांगने नहीं ने-ने-श-म-दारी के बंदर से ज्यादा उचलते हैं कि यह क्या बच्पना है यार अरे यह इनके काम की लगन है चलो तो आप आप मैं कलक्शन के पष़े लाता है फिर भड़ा बढ़ता हुआ अरे बसंतिलाल हां आज की कमाई कितनी वहीं बस भरी थी पर ज्यादा तो बुड़े बच्चे मिल्क्री वाले सब कंसेशन कुछ खास नहीं तो डेड़ दो थाड़े तीन अजाज जो हो गया वो देदो निखालो निखालो है चलो जो भी है बसका काम तो चुरू हो मैं टेक् अज़ा लगता है कि आपके गयर आजरी में आपके बस को तोड़ फोड़ के बिल्ड डालेंगे जीतनी आपकी रोजी है न भाई या हम दोनों की रोजी है ने ने आप गलस समझ रहे हैं ये तो क्या है ने आज पैला दिन था तो मैं टेक्सी में से बैट कर बस को देख रह और ये को तरीका नहीं मालिक से बात करने का ये इंग्रिज लेक्या अब्रीका जा ये वारे में कुछ गलस बुल ला था के ने वह तो कोई हम और बात खतारें तो कुछ ये क्या हो रहा है अ दूरो आप दिने टुर अट जो रहे अ तो रहे हैं धुरो ने श्रीक जिरिगे कई पूरी हट जाती तो आप कितने गिर गए होते हैं अब दोनों भी तूर हट जाओ मेरी नजनों से अच्छा यह लीजे यह लीजे अब हम आपसे पंगानी लेंगे यह लीजे ठीक है बेपकुर्ब समय रखा है क्या अब इनकों हमसे क्या तकलीफ है क्या तकलीफ है अब आदमी को अशुविदा कोई कस्ट कोई तकलीफ मालिक हार आदमी यह कंसे तकलीफ होगी सब खुश है आप देखे ना क्या आदमी को कंदेशन नहीं बोला था मेरी बाते है अब अधर जाके गाट जाके गाट जाए उधर अधर आयो यह जो सजण आपके सामने खड़े हुए है यह बसके मालिक है यह ही रहे है आप लोग इनकी जट के लिए इनने बैठने दीजे उठीए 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 आप लोगों का समाधान ही हमारा सुख है हमारा यह लक्ष है कि आपका सफर एकडम स्मूथ हो जैसे मूम मक्षन क्या हुआ है रहे टायर रच्टे पुराने तो हम लोग क्या करें अपने मालिक से तीन माने के लिए और एक बार मुझ खुला तो नकली दाथ गरा देगी कि इतनी शुवीदा हम लोग किसी को नहीं देते पंचर की क्या गारंटी है हमें हमारापैस लो अरे स्टैबन लेगा नहीं पाइस ले तो मरमत क्यू नहीं करा थे हो जाएगा भाई खोकट चंद तुझे कंसेशन मिला है तू मुह मत खोल अरे इसकी मरमत करो रहे तो छोड़ने करी वे ग्रेट ड्राइवर अरे उस पर चखर किस पर चड़ाने का चक्कर में उसको लिचे फिक क्यों इसमें हवा नहीं है उसमें भी अरे इस ते तो बैल गारी अच्छी थी दे अब मेरी बिठा कल तुम्हारे पापा तुम लोगों को स्कूल नहीं छोड़ सकते इस पापा इस लेटल बीजी मतलब स्कूल की चुटी चुटी बुटी नहीं कल मामा खूद आएंगे अपनी बस से भांजों को स्कूल छोड़ने के लिए येस डोंट माइन मामू लेकिन आपकी खटारा बस देखके हैं ना सब लोग हमें चिडाते हैं वो तो अलग बात है मागू कि हम थोड़े फेवास हो जाएंगे लेकिन हम आपकी बस में कभी नहीं आएंगे ये तिरी बेटी क्या बोल रही है अब ये क्या बोल रहा है भार कि अधिवा इसका हिसाब किताब सब खत्म हो गया है कुछ ठीक नहीं है इस सामने देखने के एक्टिंग कर रहा होता है और उपर इसकी नजर आस्मानी की तरफ देख रही होती है बस गयराज में अरे लेकिन हुआ क्या मुद्दे की बात कर दो अरे बस ने दुकान उड़ कर देख गया नहीं तो दुकान दार तो जाता ही जाता सात हमारा धंदा हमेशा गले कर दो को इसे खिर यह इसे लेकिन इनके साम्रें रो गलत तरीके से रहे हैं घर है मेरा आस्तर हो यह क्या हो गया आपके ड्राइवर ने मेरे दोखाने कुछ डाली बर्बाद कर ड़ा आपके शाल का पसी ना बह गया मेरी चोटी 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 कट गई अब भी पाइसा बर्बाद मेरे चोटी चोटी बच्चिया उनको ने वाला कौन किलाएगा जी अरे तुम तो कन्फ्यूज हो रहे हो तुम आदमी की पैजा मा तुमारी दुकान गई की बीबी अचे सुनो तुमारा पैसे का नुकसान हो गया ना तुमारा पैसे का भरपाई क आप आमि कापान सही साब मुझा या आप सच मुझे सबसकर हो Ara यह सब क्या हो रहा है यह घर है की कूट का चेरी राच में भी केश चालु है लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगे रहे यहां बैट कर आराम फर्मारा है कि पाहाड परबत पर गाड़ी चला देह समाहिए एक दर मखन के द्रा गाड़ी चलाता है और शड़कों पर के तेरी चश्में पर मक्या बेड़ आती है ए गुरू छोटा-मोटा एक्सिदेंट हो जाता हूं अर्भास मत गिरो, छोटा-मोटा एक्सिदेंट हो जाता है सला सोडा बाटल की साइस का शष्मा पैना ते हो दिखाई ने देता उता ये क्या है? इसकी बात निंकर रहा ह róż है? उंगलीक आई है ये क्या है? दो उंगलीक अभी देखो आपको अंगरी जिए को बुल क्या थी आ आते हैं ला तुमको बुल खशर इह देखा रहा ये क्या है? ये एक फटका मरो गाँ रहा नना खीचके सिदा 34 सिदा का तुम्हें कुम्हें जूता मारखा ना फास करता है अईदा तुम्हें करता ना ना पगार संकातरा शुरू कर इसी महहिने से तु चुपका determiner और तु सुन बाहिए छाथे युइवाल्टे से नो तो कुछान तूने से और जाते वाल्टी से और तु खुश मतो, आइंदा अगर तुमने कोई खुल गपला किया, कोई गलत चाल बाजी की, तु याद रखना हूं है, मैं चान से माड़ा लूँगा सबकुई पहने रो समझे, वह वहां पर अभी दो, दो ड्राइवर, सोही सुबा, उठे ही नहीं, जाद रखना, नमस्ते, हाँ जोड़ का उलूमत बनाना समझा, आगे यह अकल, सुनो सालो यह तुम दोनों के लिए था, सालो बस बेच के दीपक को कसाई का काम देंगे, और उसको अरे भाई साब, आप लोग कन्सेशन के लिए आये क्या, आज कल यह मिलना बंध हो गया है, नाई नाई बस चला रहे हो, नाई बस तो पुरानी है, क्यों? मालिक तो नहीं नहीं हो, तो? इसलिए गजंदर सिंग को नहीं जानते, गजंदर सिंग कोन है, एबी, एम्यो के से तो मैं क्या करूँ तुमने हमारेक ड्राइवर को जांद से मारने की दमकी दी एक को नहीं दो को दिये तो लगता है सिंग साब को खुद ही आकर तुमसे मिलना पड़ेगा हाँ बोलो उसको कौन है सिंग साब वो गजंदर हाँ बोलो यह क्या नाठक लगा रखा है एक बात बताओ भाई यह का सबसी मंडी है जिसको देखो सर उठाए चला आता है दो किलो यह देना ट्यार किलो किति व trauma क्वान गर किशांति भर्य कशे मअधान उसरा में चैह रहे सबकर आख रहे हैं अच्छेब बदेश्टिंगा ब्डोकन क्या ब्रोकन से तुम्हें इस तरह अकड़कर बात नहीं करनी चाहिए थी यूनियन के आदमियों से पानी में रहके मगर मच से बैर क्यों लेते हो वो तुम्हारे बस के रूट पर मुसिप्तें खड़ी कर देंगे तुम्हें लोगों से प्यार से काम लेना सीखना चाहिए हाथ मारने को उठे तो भी पुछकारो गाली देने का मन करे तो जबान पर शहद लगा कर बोलो लोगों को इजज़त दो उन्हें अच्छा लगता है हमारा क्या जाता है कचेंदर भया जिन्दाबाद तुम्हें लोगों से प्यार से काम लेना सीखना चाहिए प्रडाम महोदे आप ही गज़ंदर भहिया है कहिए तुम्हें ने उस बिचारे ड्रावर बसंतिलाल को जान से माने के धमकी दिया जिन ही आवेश में बोलने मातर की चेस्टा की थी परंद तुम्हें अपने आवेश के लिए च्छमा प्राड़ती हों अगर अगर शमा से भी संतुष्य शानती नहीं है तो मैं आपके वहां चालक के चड़नों को पर्श करके उनके आवेश को संतुष्ट करने को तयार हूं और वैसे मैं आपके महान व्यक्तितों के सामने नतमस तक हूँ देखो मैं तुम्हें या डराने धमकाने नहीं आयों सिर्फ समझाने आयों आज का मज़दूर मजबूर नहीं है मज़दूर पर मालिक के मनमानी वो यूगी बीद गया भीया प्रभू आप और आपके साथी धन्य हैं हम नगन्य हैं आपने हमारे ग्यान चक्षु खोल दिये गजंदर भाईया जिदावाद खयाल रखने इन मज़दूर हों आपके सब्चोर कैसे बसंति लाल जी को एक बार में खास ख़बर कुछ नाश्ता करेंगे आप आपके लिए कुछ मंगवाव में रश्यन सैंड्विच उत्तपा यह बस आपकी है आप अपनी पत्नी और बचों के लेकर घूमों ना इसमें महेंगा पड़ेगा नहीं में भ मेरी रही नहीं मुझको तलाग दे को उसे किसी और के साथ शादी कर ली अगर उस पत्री को मैं इस बस में घुमाऊंगा तो उसका लेटस पत्री मेरे को बहुत कुछती की तरह मारेगा आप अपने परिवार को घुमाई है ना आप ही की बस है ये माबाप के अलाव कोई नहीं है दुनिया मेरा मालिक है तो आपकी बस अच्छी है लेकिन अनाथ होने का खत्रा नहीं ले सकता मालिक है आप लश्टा करेंगे कुछ आपके लिए मंगवाओ मैं घर से आपके आप तो हरे बगवान जैसे हैं नहीं बगवान मने मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है हम लोग मजदूर आदमी है आओ आओ हम दुनिया के सारे मजदूर एक हो जाते हैं अगवार चश्में से चिपकाए फिरते हैं और कित्रे बेखावर आया गाड़ी निगा लिए गाड़ी आप ने क्यों तकलीफ की किसी के हाथ भीजवा दिया होता है अरे इसमें तकलीफ कहें कि यहां से गुजर रहा था सोच ऐसी बाने मुलाकात भी हो जाएगी अच्छो आप गुजर गये स्कॉच है औरीजनल अच्छ आप सोडे के साथ लेंगे या कोल ड्रिंग के साथ नही इस एरिया के जमीन के भाव जो है वो जल्दी बहुत तेजी से रहे हैं हाँ लेकिन मैं आपको अभी भी वही कीमत देने को तयार हूं जिसका मैंने आपको प्रॉमिस किया है अर भाई यह तो अच्छी बात है नहीं वो हो जाएगा डोंट वरी इसमें आप लोग जल्दी स नहीं हो जाएगा ब्याद करूड सुबसें आपका जया बननें अच्री नहीं हो जाएगा ओं में हो जाएगा तोर आतकर करूआ ၉ यह कुरा जाएगा तो है मालिक ये आपके जीजु है आओ बसंति लाल को बुला लो तुम लोग को रोज को अनिगाने का प्रव्मम स्वार कड़ालता हु आई जीजु नमस्ते मेरा मूँ के रेड सिगनल है जो मेरा मूँ देखते खड़े हो गया आप आर सी सी लडिया निकालो जल्दी कल नात को दिखाया था ना मैंने आप ताइम क्या हुआ था नौ बजे था नात को बस आद बजी निकली दिस टैंट से अरे भूल के आप व इस्त्री वाले जगडा क अरे यू फालो में एंक्को क्या हो गया रहे कितने सेंजे रहे पचास वेटे अंदर कुटे है देन वाट वी वीडू इस का मतलब बस ओवर लोड ए एंग्स्किश्मी इससे दुगने लोग बस सब्स चोड़ किया है क्योंकि इस रूर्ट पे एक ही बस चलती है लोग चलत बस में अन्दर कूते हैं, then what we will do? इस बस का ताइम टेपल आरटियों को भेजा था? ताइम परमिड बी का है? बी? या बी-बी बी-बी इसकी बी-बी का क्या काम है? ए शट अप! यह टायर रिटायर लग रहे है? इस न्यू, री-सोल्ड, पैच भी नहीं अगा हुआ है, देखो कैसा चमक रहा है, लुक्सी, बॉच्च! पर्स टेट बॉक्स लगा है? आप बॉक्स भी अंदर दवाई भी है तिखाओ, आईसा गुरु, उसके जखमों पे एक हरी-पत्ती चिपका दो जखम कौन? किसको? कहा? अरे, रिश्वत खोरी का जखम है, उस पे खरी-पत्ती का फाया रख दो मैं अपने जीजू को रिश्वत दू? उसने बोला ना, बाजू अटो जीजू विजू घर पे बोला ना बाजू अटो कब बोला, तुम मुझे बढ़गा रहो मैं बढ़का ने रहा, वो बढ़का वा, उसको ठन्ना कीजे जाए, पानी छोड़ियो उस पे अटो, खोलो, क्या? अरे, फर्स्टेट बॉक्स, खोलो अरे, अरे, कुट्ता नहीं चुआ है वो अरे, सिक्रिशेट टायर्स ठीक नहीं है रूल 9-B ब्रोकर, काड़ी ओवरलोड है रूल नंबर 65-D ब्रोकर, मेडिसीन बॉक्स, एक चुआ है कुट्ता नहीं चुआ है पे, मेडिसीन बॉक्स में कुट्ता प्में चुआ था ईसका rule number pata na hy एपड एपड लेकना पड़ेगा बस लिग बंढ़ेगा बसाथी इस ब्रोकन जीजू , जीजू, जीजू Cristi National permit part B not shown, rule 238 यह ब्रोकन तायंच ऍपल मुट्रकर, कॉन कुट्दका अह जीजफी जीफीफन क्लास ब्रोकर ये बस अभी के आभी आर्टियो आफिस लेके चलो इस बस का फिटने सर्टिफिके कैंसल जब तक मेरी इजाज़त नहीं मिलती तब तक ये बस आर्टियो आफिस में बस है जीजी नजर आते हैं क्या है एक सब्सक्राइब अगर सरकारी गाड़ी का कांच नहीं तूड़ता तो बात अपने हाथ में थी ये बागण बिल्ला जीजा कहीं मुझे अंदर ना करवा दे तू गवड़ा मैं मैं क्या करूं यार यह तो कोई साधी वर्दी पुलिस लगती मुझे पुलिस वाला ही नसर आ रहा है इससे इससे बारा आ बारा आ बारा बीश अच्छा सर नहापकाना मेरा अठारा प्लीज डिलेवरी देने सर आजस्थान में नारियल बेजने सर प्लीज विरा ट्रक छोड़ दीज़ा सर प्लीज 19 देदा और निकल लो अच्छा सर मेरा क्या मेरा क्या होगा सर रूलीज ब्रोकन मेरे घर में फर्स मिठाई का बॉक्स ओपन थैन आ विल गिवी टोकन ओके हो जाएगा अर बात मामनी बात है नहीं टास जलाओ दो थोड़बद दो और थोड़बद मरमत करवा दो गारिया आपकी छोड़देते हैं आपकी थैंक्यू वरी मुझ सर या जीपक अरभई आपके पिताजी ने हमको पढ़ाया है इसे गुरुद अच्छा समझ लो कैसे हैं सर अच्छे हमारा नमस्ते कहिएगा उनसे जीजरू वा उत्तम मान गई बायम आपको अरो मामनी सी तो खराबी आपकी गाड़ी पकड़वा दी थैंक्यू सर अपिमानदारों फेविटिसम नहीं करते हो यह जताने की ज़रोत नहीं है यह तो हम भी जानते हैं मैंने आपे दस्टकत कर दियें आप भी कर देजे इंकी बश चोड़ दीजे जी तोड़ दीजे साले को समालना पड़ता है सारी दुनिया एक तरफ और जोर्यू का भाई एक तरफ लेकिन सर इनोंने जीप का कांच तोड़ा है कांच इस आपकली एपसुलूटली ब्रोकन सर तुमानों तो भरना पड़ेगा न सर कौनसी जीप वही जो मैं लेके जाता हूं सर मंदर वो तो गैरेज में है न तुमने खुआ हुआ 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 चल चला चल कंपनी अरे पायल जरा देखो तो तो इसमेंटल इस ओडर का ओडर पुरो हुआ की नहीं तुम तुम कितना हुआ एक हजार एक हजार फोकट महलिक रानी विच्वे आर्यू टॉकिंग पांच हजार का ओडर था यहां भी कंसेशन टिकेट पांच हजार उसका बिल एक हजार बेट देई बात आपकी आधी खोपड़ी में और यहां जादर टाइम पास किया ना तो प् अधिलाल तुने टिकेट दिया था उसे याद नहीं तो यह याद कर उसने टिकेट लिया था तुझसे शायद नहीं तु कंड़क्टर है कि जमेला तुझा कुछ भी याद नहीं है टिकेट पलीज मेरी ही चेकिंग क्यों मेरी मर जी निकलो निकलो टिकेट निकलो तुरी भरात तो पापा मम्मी भाई बहन कौन-कौन कहा कहा बैठा है दिखाई है मैं पुरी बारत लेके आई हूं आपको कौन बोला तो फिर यह इतने सारे टिकेट यह सब मेरे हैं एक कल का एक परसो का पुरे हफ्टे के घठे खरीदे क्या पिछले हफ्टे के हैं इन में से आज का देख लो आय मेरा टिकेट भी जल्दी चेक करना मुझे उतरना है रोज टिकेट चेक कराई को उतरता है क्या जाना और भी टिकेट आपके पास है घर पे हैं आपको आधे भाव वापस खरीदने हैं क्या तो हमारी बसके टिकेट पूरे गाव में आधे भाव बेचते आप मतलब तुम्हारे पास कहा से आ है इतने टिकेट आप इने तो दिये ना करती हैं हमारी बस के टिकेट भी उसी प्रेस में छपते हैं वह भी अलाउड है क्या यह नजर नीचे माल पीछे टाइप की कन्या तिकेट सीधे प्रिंटिंग प्रेस से ही लाती है अपना पाफ्सो का ओडर था पाफ्सो खुद के भी बना डाले रोज एक पत्ती निकाल के हमें बेव कूप बना रही है क्या बक्ती हो आप मुझे पर चोरी का इसाम लगा रहे हो मैं जो भी काम करती हूँ जो भी अकाथ है मेरी मैं ऐसी गिर्यों हरकत कभी नहीं कर सकती बस रोगो कल से मैं इस गंदी खटारा बस में पहने ही रखूंगी तुम इस खटारा के लाइक भी नहीं हो तुम हवाईजाज करी दो हवाईजाज उस पे चलो है चाब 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 मेरा एक काम है आपके पास हम लोग किसी और का काम अपने पास नहीं रखते आप जा सकते हैं मज़ाग नहीं समझते जी बताइए क्या काम है जी मैं आपकी बस में धंदा करना चाहते हूं लाइफ इंसुरेंस का सर और मेरे धंदे के लिए पब्लिक टांसपर्ट से बेतर कोई जगा हो ही नहीं सकते किसी भी बस में बैटो सच मुझ लगता है जुन्दकी का कोई भरोसा ही नहीं और उसी डरावने मुकाम पे अगर मैं पैसेंजर्स को बीमा सुरक्षा योजना के बारे में बताता हूं तो कोई भी विचारशील गदा ये पॉलिसी लेने से मना नहीं करेगा इंदार के तो आपका कमिशन डबल लेकिन जब मैं दुआ कर रहा हूंगा कि मेरी बस के साथ कुछ नहों आप दुआ कर रहे होंगे कुछ हो तो कुछ हो इसलिए कुछ नहीं हो सकता है हालो गुरू हमेशा की तरह ना किसी ने अपनी बस को ठोग दिया और पब्लिक पहागल हो रही है का से बुल दूम पीसियो के पिजरे में जंदर का है हौश एएएएएएएए ए ए। तो सामान कि टारे के उठा रखाया है। एक यो दहुद होरे एक मेरे कुछ पा जबरू हैए एक मिनट्ट एक वा जबद पर एक जब और तेरो दोनों अन्मोल रतन भाजते हैं वो ड्र क्यों उब तुम लोगे क्या फागलों के सब सु हमत में आरे बmotion कि कब कि दो कोनु बैठार हूस्पिटल में जब aceite में इसकी शलक्षा तो तु मही कड हाया ना मुखा मैं कि अश्टारिशा ने टूतने की भरी निती जाहिवी पख़वा कॉने हुझे सुरक्षा करने मुझे सुरक्षा करने है मेरी बाद मजनसे पर चू पर दुखी अपने मेरी वालेकर जाएगी यह पूरी दुकान करेदने किया दरह हुआ नहीं क्यों, हो गए चुक्ती, सारी चावियां उस लड़की के हाथ में है, वो हमें बचा भी सकती है, वो हमें बेच भी सकती है खिलाने फिलाने से भी कुछ नहीं होगा, और भी खाएगी, खाएगी ही, तो कितना खाएगी ये भैज, लाक दो लाक कम से कम, तो जुपकर रहता कुछ नहीं होगा, तरफ, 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 ये ये वाली ने यहाँ पर एड़ेजन क्यों ली, अब अपनी एक्सिदेंट वाली कहा है, लैंजी, सिस्टार, ये बस एक्सिदेंट हुआ तो वो पेशन का है, वो रही, ये है, वही है, पैर फ्लेक्शूर है, स्कानिंग करना पड़ेगा, ओपरेशन भी हो शायद, ये भावान, आप उनके पती है, नहीं, उनके पलोसी है, कभ ये हमारी किसमत के अकाई के उपर लिखी हुए है, जब कदम लगते हैं, फिजल जाते हैं, अब पाला ही पढ़ना था, तो ये इस लेडी गरिगट से पढ़ना था, मुझे तो पबलिक मैड लगती है, लाल बत्ती गाड़ी चमकेगी, पुलिस आएगी, अभी ये तो नई मेरे कान में मट डाल, तू ये बता करे क्या, लड़की ने सच बोला, मद मखी ने चटा खोला, तू पुलिस के सामने इससे ये उगलवाले, कि इसकी ही गलती है, रोड क्रॉस करते वक्त चकर आगया, आँख लग गई, नीद में चलने की मिमारी है, कुछ है, तो भजरंग क्यों मेरी का शादी हो रही है, जहां फिट करना हो, वहां फिट कर दे, मैं चलने, फिट करवाना फिट कर दे, लड़की है कि स्कुरू है, गोड इवनिंग, शन ने यहां थी गोड इवनिंग कहते हुए, मेरा पैर गया काम से, मेरी तो जिंदुगी बरबाद हो गई, उसने मेरी इंसल्ट कर दी, मुझ पर, मुझ पर चोरी का इंसाम लगाया, मैंने कसम खाई थी कि मैं आपके बस में कभी नहीं चड़ूगी, तो आपने आपने ज्राइवर से कहकर मेरा एक्सिट करवा दिया, यह जूटी बात है, आप तो मुझे फ्रेम चोपडा बना रही देखिये, आज ता कोट कचरी के अंदर किसी का फाइदा नहीं हुआ है, यह मेरा परसनल एक्सबिरियंस है, हज जाना तो लूंगी ना मै, मेरी चलती-फिरती टांग जो गई है, अरे टांग क्या, आप से हटकर चलती-फिरती थी, आप देखिये मजाग की बात नहीं है, इस दिवाली होली जयनती बिमारी बैंक होलेड है, इसके बास साल में कितने बचते हैं, और वो भी आदमी अगर कोट कचरी में उजार दे, तो बुड़ा पाना तो पक्का है, लेकिन आपके साथ इंसाफ नहीं होगा, इस बात की फूल गरंटी है, इंसाफ, इंसाफ ही होत यह कोई मैगी नूडल का पकेक नहीं जो दो मिट में तैयार हो जाए, जी, जी, मैं भी आपसे वही कह रहा हूँ, यह कोई मैगी नूडल नहीं है, लंबा सेशन चलेगा, बात आपस में निफटा डालते हैं, आप प्लीज जाओ यहां से, वैसे भी मेरे वखील विनायक अ मेरे जी, जी, जी जो की दबंती ही नहीं है, मेरा उनका तो एकदम कहची और मूझ का रिष्टा है, जाद लगाते हैं, हजामत करने कोशिच करते हैं, इसलिए तो बोल रहा हूँ, आपस में निफटा डालते हैं, कोट में जाकर क्या चील की चलाएंगी, मैं आपके साथ और बड़ी बेंड की बेटी, बस इतनी सी है, तब तो यह बिल्कुल छोटी फैमली है, मैं बिल्कुल समाल लूगा, बेफिकर रही है, तो मैं समझू कि यह तहाँ होगे, आप सबको समाल, पुलिए, तेखिये आप इस बंड़ो से कह दीजगा, क्या आपको चक्क्रा के थ सली, ब्लैक मेलर, परिशान हो जाँ, फर्स्ट एंटार लिये, तो पंचर हो गए, सेकंड एंटार लिये, तो दुकान वाले को पैथीस हीजार उपए देने पड़े, उसके बाद एक्सिडेंट हो गए, अरे एक्सिडेंट ही होना था तो तुमारे जीजाओं में से किसी ए जादा मत बोलने तो बसंति लाल को तेरा चरह दिखा दूआ, दोनों जीजा है मेरे, जीजा के बीजे क्यों पढ़ रहा है, बगर अड़ी की जबान है तो बस हिलाते ही ज़रा है, जिसका चरह देखता हूं, ऐसे लगता है जैसे इसको कुछ देना है, अब तुझे भी दे मालिक मेले की तेरे शिरू होगी, तो मा गया करो, चमिया की तरह नाचू, नहीं गुरूर, आपको बताना भूल गया तो में, वो मेले वाले लोग है न, चंदा मांगने आयते हैं, मतलब बाजा बजरा है, एक फुक उनको भी मारनी है, नहीं मालिक मेला मतलब पैसे का रेल हरी लाल तुने पहली बार ऐसी बात की है कि तू हरी नोट का हगदार है, मालेगा, ए हरी पत्ती, ए दिन राद इत्ती है वी बज चला ना, खाने का काम नहीं है, जब तब मेरे को हरी पत्ती नहीं मिलती ना, मैं गयरने बदलता हूँ, अरे पसंती लाल, एक बार मेरे इसा तो अने दो, फिर तुम्हों देखो, मैं करता क्या, पहले मेरा देना, क्या बुल्ला, मैंने सुराई नहीं, फिर ठीक है, हाँ क्या थे हाँ और बर बर चलाग कर लाँ है ददद दुत ददे? दददददददददद लाँ उड़्त कर दो modeled द advertisements दददददददददददददददददददददो फतलक सर उसे दो कर दो दुल Contब ईसे वर गशकत दूनके हैं झाल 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 हुआ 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 है यह क्या बत में जी कुछ नहीं ऐसे ही दूपटा ठीक कर रही थी तो तुम यह क्या कर रही हो मैंने तुम पर भरोसा किया और तुमने अब तक फूटी कॉड़ी भी नहीं चुकाई वो वो गनपती के मेले चल रहे थे यहां पर एक मिनट की फूरसाद नहीं मिल रही थी हॉस्पिटल से डिस्चाज होने के बाद मेरे पास घर जाने के लिए एसी टैक्सी के पैसे भी नह चुक सकती हो और नहीं सुख सकती हो और नहीं सुख सकती हुआ और धितने व्लीयग उन्हीं किया सबसंज गया है मैं अधिया नहीं कहा तक कि यह मेरे पूरल कभी ख्या लखेंगे और यह कुन्या सब्सक्राइब कशितरा अरे अब तु मुझे क्या सब जाएगा अगर ठीक ताइम पर तेरी शादी हुई होती तो ये नौमत नहीं आती हजारों लड़किया मिल सकती थी अच्छे खांदान की एक यही डिफेक्टिव पीस मिला था तुझे हें तु समझ नहीं हैज़िए इसके खांदान वाले सब ठीक ताक आगया और ऐसी कोई बात नहीं और तो रहा और तो सुन रहा है ये निवाट के वांदान के बारे में कुछ बोला तो और तीरे खांदान के बारे में क्यों बोलेंließen उन बेचारों का क्या कसूर है, सौरा कसूरेस बर्दाष का है, क्या बखवाज कर रहे हैं बार-बार कुशूरेस क्या बात कर रहे हैं मेरी मा, तुब आठ समझती क्यों नहीं है, मैं बच्ची हूँ, लड़की, हस्पताल, बता ही नहीं, अरे बाबु जी को पता चलेगा, त जा अंदर जा जा अंदर यह वह लड़की जिसका मेरे बसकताथ अखिडेंट हो गया था इसकी टांग तुड़की ती इसलिए अस्पतल गई थी वह और मैं उसके पैसे दे रहा हूं इतनी सी बात है बस इतनी सी बात है अधर रही थी तू मुझे तू जा अंदर तू पगड़ पासो मेरे रोज के दवाई और इंजेक्शन का कर्चा हजार उपया है अधर पासो और पासो और जा अरे तुद्टे पैसे नुटाएंगे इस लड़की नहीं है यह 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 वाजाती है तू जा अंदर और तू सुन म मेरा बस के विसनस अच्छा चल रहा है है स्पेशल ट्रिप्स हो रही है कलेक्शन के पैसी आने बागी है जैसे आजाएंगे तू को पैसे दोगा वादा कर्ता हो मैं तेरे पैसे दे दूगा अंग किया तू जाती है कि तू यह वादा करना इस कराई थी इंटे पाहुची और आएगा तभी तो गाड़ी लेगी और देखो जिसको जल्दी है वो जाए पदिया तरफे अरे पुजारी जी आपने हरी लाल को देखा क्या यहां तो सवलाल हरी के है तुम ने जो माथे पती का लगाता है हाथों में धागे गल्ले में तावीज पहनता है सीधा सा हाथ जोडू कंटक्टर राम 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 नाम मतलोश हरामी का पीकर कहीं पड़ा होगा डेपे हुआ है या भाईया हरी लाल आया था यहां पर हमेशा आता था लेकिन कुछ दुनों से नहीं आया कहता था कि नहीं नौकरी लगी है अब उससे कहां ढूणूं यहां पर मैं वैसे उसकी एक है अब रहाए अब रहाए एक टेक्सी लेकर आये थे और दोनों निकल गए सुबा सुबा कुछ स्पेल पार्ट्स को हुआ है पत्व चला कुछ लेंदेन भाकि था ना है वो पिछलो मनें लेने आया चेर था तो यहां उतना लेंदेन तो रहा है डीपक डीर काव अगेशन के बात कर रहा हूं मेले का सेंधार टिकेत का पाईषार तसका गल्ला जै उसका हिसाब थो आज देने वाला था कि क्या हुआ हरिलाल हरिलाल वह है ही नहीं कहा है वो उसको बार बुलाईए सुपाहिये भी आये थे लेकिन वो घर पे नहीं है देखिए आप उसको छुपाने के कोशिश मत कीजिए वो जहाँ पर भी हमलों उसको ढूड निकाले गए तो चुकर क्या उसने कोई गलत काम किया है है यह नहीं गलत काम तो हम लोगों ने किया है जो उसको लौकरी दे दी बगर जान पजान के बगर किसी डिपॉजिट के अरे हम भी मजदूर आदमी मजदूरों की मुश्किल समझते हैं उसके धरम-गरम के ठीके पर भरोसा क्या कर लिया कि उसने हम कोई ठीका लगा दिया कितनी ताक में बैटे वे थे हम लोग कि यह पैसे आएंगे तो उससे करदारों के पैसे चुकाएंगे और वो हरीडाल सारे पैसे लेकर भाग गया उससे कह दीजिए कि वो दुनिया में कहीं भी जाकर छुपकर बैठा है वो उपर वाले की नजर कैद में वो उसको माफ नहीं करेगा अरे हरामी ने नाग कटवा दी इस उमर में यही सुनना बागी था पुलिस एस्टेशन चलके फिर लिखाते हैं यह फिर लिखाना क्या होता है अरे वो एफ आ यार फिर तू अपने दिमाग से इंगलिश की डिशनरी निकाल कर फेग दे अरे कंप्लेट तो लिखवानी पड़ेगी ना यार तो यह सौचारओ मैं, उसके बुढे मअबाब को देखakt उनके उनके हाल को देखा हमारा तो पैसा गया है उनका थो बेटा ही फरार हो गए मैं पुलिस कंप्लेट कराएंगे तो क्या होगा अ तुकली्स तो बुढे मअबाब को हुई मेरा दिल बड़ा है लेकिन दुनियादारी दर्या दिली नहीं समझती ये टाहर वाला गैरेज वाला साप की तरह फन उठाएंगे पैसे के लिए देन वाट विल उद्धू सुन दो-दो घर जमाई है किसी एक का बड़न दबाले है रहे तो अधेरा तो अधेरा तो है तू मेरा ब्रदर, मेरा छोड़, मेरा अमरीका जानना मतलब सोवे मालने पर पैदल चड़ना है, पैसाई कठा करूँ, वीजा अपलाई करूँ, इंगलिस सेखो, अरे चड़ती पतंग की डो रहे रहे, तो यहां कॉल से पतंग लहरा रही है, गोताई घारी दोलों की, इस कं अपल भी हो सेखेगा चुका दुआज, तू कितना अच्छा रहता, तू कितना अच्छा रहता, बाहर बात करते हैं, उसकी जगे कोई भी होता न, तो यह काम नहीं करता, तू महारा भाई तो महान बना है, कंड़क्टर, उसके बाद बनेगा एगा दूर, पुरी बस का अड़ साप करेगा और हम पर उच्छा लेगा यह कैसी बाते करें हाँ थीक ही कह रहा हूं मैं समालो बचालो वरना पूरी सोसाइटी में हमारा फैमिली स्टेटस ब्रोकन ना कर वक्त खोटा नहीं कोई काम छोटा गर है लगन तो जिया हो जाए मगन चल चला चल चल चला चल आगे तू बढ़ चला चल जो हुआ उसे भूल जाओ आगे बढ़ो बिठा बाबुजी आज से रोज रोज घराला नहीं होगा कभी-कभी बस की रखवाली के लिए स्पॉर्ट पर रुखना भी पड़ेगा थेंक यू मेंचन नॉट अच्छा बाइयो और बहनो चल चला चल कंपनी के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है और पते की बात यह है के मैं बस का मालिक इस बस का कंड़क्टर बन गया हूँ अब यह सब क्यों हुआ और किसलिया हुआ यह सब लंभी कहानी है मैं आप लोग को बाद में सुना हुआ फिलाल आप लोग सब लोग मुझे सहमाल लेना है आप लोगों का स्टॉप क्या है किराय कितना है खुद वे खुद इमाननारी से पैसे गिन के मुझे दे देना मैं क के चालकुलेटर लाना भूल गया हूँ और धोकदरी मत का नाम है हिसाब किताब का बहुत पक्का हूँ आवई किधर जाना है PC PC क्या पुलिस कॉंस्तेबल मतला मतला फिरी ओक आपको किधर जाना है PC एक इतने PC है इसके अंदर इस बस में कितनी और PC है जुद्स पुलीस आइस बस में हम डीजीपी बेटी की साधी में जा रहे हैं मेरी तरह सभी मुबारबात बोल देना सलाम बोलना आप लोग आई महालक मी अपका नाम नहीं आपके बस्टॉप का नाम पूछ रहा हूं यह बस्टॉप का ही नाम है पढ़िए इसको यह क्या क्या तुमने हमने मजदूरों के लिए बहुत कुछ किया है अपना धरम समझ कर आप किस मसले की बात कर रहे है शैतान की दुआ से तुमारे और मेरे बीच में सिर्फ एक ही मसला है वो है पुलिस कंप्लेंट का अर तुमारा आदमी मुझको चुना लगा कर भाग गया और मेरे ही खिलाफ कंप्लेंट कर डाली कंप्लेंट तो मुझे करनी चाहिए पैसे का मेरा नुकसान हुआ है लगा के क्या रखा है क्या लॉजिक है इसके पिछे उसूल क्या है मगर याद रखना है एक बात मैं छोड़ूगा नहीं किसी को लेकिन अब मुझ खोलना आपके हित में नहीं है पुलिस कंप्लेंट आपके खिलाफ है एक मजदूर पर जूटा इल्जाम लगा कर उसे नौकरी से निकाल कर मानसिक कश्च दिया आपने उसे चोटी बात नहीं है ये जोटी बात ये पुलिस कंप्लेंट में तो यही दर्ज है इसलिए शक की निगा आप पर जाती है तो कागस पर कुछ लिख दिया तो क्यों कैसा चो गया पुलिस के सामने लिखवाने से बात पक्की तो हो जाती है न कानून है समझे आप हाँ मुझसे पहले कंप्लेंट कर सकते थे आप लेकिन ये मौका तो आपने कवा दिये तो आप संभलकर कदम पढ़ाना और संभलकर जबान चलाना आज के बाद संभलकर तो तुम रहना मिश्टर सेंग कानून कोई बच्चों की दौड नहीं है कि जो पहले आगया उसको प्रॉफी वाफी मिल जाएगे और ये जो ये कानूनी तीरची दाउपे लड़ रहे हो न तुम याद रखना इस अच का तीर जो है न ये सीधे घुश जाता है वाफ दू बच्चों हुआ ये स्वारी, स्वारी, स्वारी स्वारी, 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 स्वारी ये चुपकार बस चला रहे थे, रोकेट उड़ा रहे उरा देते तुम मुझे कश अशोटा कि बेरीग टाइम पर लगाता अरे लेकिन आप एस सड़क पर स्टेचु आप लिर्टी बन खड़े हो स्टेचु aaf बस नहीं रोकी ना तो गुरू के बोलने पर नहीं रोकी नहीं आप एक बात बताईए कि इतने भक्त लोग जो है वो धूप के अंदर खड़े होकर इंतजार कर रहे थे उन लोगों को छोड़कर हम लोग आपके दर्शन करने के लिए कैसे चले आते यानि बस ओबर लोड थी रूल नंबर वन वन थी सेक्शन के प्रोकन आपकी बस जब पेट्रोल पंपर डिजल डलवा रही थी तो कोई गुना है क्या हाँ गुना है बस पैसेंजर से भरी हो गुना ही है समझाए रूल नंबर नाइंटी थी सेक्शन पी प्रोकन देखे जीजू मेरी बात है ओ मैं त क्या अपना भी टाइम टेबल सुधार दिया अब हम लोग बारात के खोड़े के सामने भी नोट नहीं दिखा थे अब हमारे टू-इन-वन के अंदर आप अपना बेगरॉंड मीजिक में चलाईए ना तू-इन-वन का मतलब तो समझ गया होंगे मालिक और कंड़क्टर ओह कंड़क्टर विदाउट बैग कंड़क्टर विदाउट यूनिफॉम सेक्षन नाइनटी ब्रोकन सेक्शन नाइनटी ब्रोकन साले कुसर पोड़ा लेंगे साले उल्लू बनाते हैं इसको तमें थोड़ी डालता हूँ अगले गया तूजी जाय वो अपना चला वाइपर का यह वाइपर यहाँ है, वाइपर का मतलब जानतेया, हाँ, खतनलाग जईड़ा साप, राइवार, वाइपर, हैने साप, दुनों है लुए उधर, रोते रोते चलता है कि तृताल जपताल में नाचता है, अरे जैसे भी चलता है, बारिश का मौसम नहीं है, आपको वाइपर स कि अभी कि अभी वाइपर्स चाहिए क्यों खाएंगे क्या शाट आप आई विल चाहिए ए बसंतिलाल जाकर वाइपर लाकर इनके चश्मय पे लागा थाकर इनको अपनी दुनिया साफ साफ दिखाई दे देखो तुमने मेरा परसनल इंसल्ट किया है संभावी नहीं है आप तो प्रफेशनल टाइम के ओपर परसनल होते ही नहीं तो अपर परसनल इंसल्ट कैसे होगी मैं फाइन मारूंगा फाइन फाइन मारो या ताना मारो आपके चाते हैं कि हम लोग सदक के उपर आजाएं हम लोग सदक के उपर आने के लिए तैयार नहीं है जो सेक्षन लगा ना लगाईए ओके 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 कि यह तो वही है दुबारा मुंबत दिखाना हां तो तो इस पर भरोसा करेंगा ऐसा नहीं पैंट सिलाने के गए और वहां पर पैजामा से दिया इस प्यक्तर के लाबा कुछ चारा भी नहीं है देर थरी इसकी कैची कापती है देर फोर इसकी ग्राह कम है देर फाइड यून जल्दी सिलेगा समझें तू आधे गंटेक पीछे क्यों पड़ा है अरे सीधी बाद है आज युजी ने बेज़दी कर दिये अभी दुबार थोड़ी पेज़दी करवाऊंगा अरे तो रण छोड़ दास अभी तो हल्ला बोला रहा तुने उसके साथ अरे जेखो उसकी हजार कच्रा बातों में एक कंड़क्टर का ड्रेस होना ची नहीं वो अभी दाल मार के गया है तो पूरे दिन में अब थोड़ी दुबारा पकड़ेगा एक दिन में सिर्फ एक बार ने एक दिन नहीं आई आज भर की बात कर तो अहां ये आज भर में दे दीजेगा ये एडवांस के लिए पैसे दे र है अब ये दूपन हो अच्छा मेरी दुलाइं मत करना वाग अ कि चले रत्ना कर चोंग अब कहां चोट लगी नहीं ऐसे ही जेनरल है बोल रहे हूं और कहां जाओंगी प्रिंटिंग प्रेस वाला जॉब भी नहीं रहा है और मुझे दुम से कुछ कहना है अरे उससे पहले मुझे दुम से कहना है मेरा जो कंडेक्टर था ना कंडेक्टर वह एक लाख रुपे ले अगर भाग गया उसमें से 50,000 है क्या बात करती हो सोने का सोने का फिर रोजी रूटी का भी इंतिजाम करना है बैसाकी की वज़े से मेरा गुमना पिरना बंद हो गया है मेरी सहीलिया कहती है मुझे कपड़ी का शोरून पूलना चाहिए मैं एक जगा क्याश काउंडर पर बैठी रहोंगे और काम होता र क्या और कि पर भार के अच्वारी तई नखेन उसके तुमारे मेरे और बहुत सारे लेकल वाला मेरी जे particular यह आर पर वाला मैझे तुमारे वह फिर निकाले के वाहला कि बालनगे मैं कुछ निकालाविये मैं निकालके इतना निकाला कई अको बशनी आदा है यह बस निторовैं क इसको गिर्वी रखके उसने कर्ज वालों का कर्ज अदा किया है आपके एक हाथ में नोट है दूसरे हाथ में इनसानियत को रखियो वरना आप में और उन जानवरों में कोई फर्क नहीं रहेगा बन्वारी साब ऐसके बन्वारी साब रेटी है सुआ है रोसमा है पाद माजू आपके प्रवी द्र्स Eliyeि यहां नहीं है तो कैंघ्रेस बेच खाएघ्द आयम द्रेस बेच पिया इनेग्कम मेरे बीड़ी इपक्स का इस ट्राई करने के लिए तो बेचिक वह अमरे क्सिकों तुम नहीं सुन्ती ना तार रेती है वो चलो बात करते हैं चलो जबन प्राश्च में तो बहुत जान है जबन प्राश्च नहीं अम्रित धाराओं में आये तुम सीधा नहीं चलते हो वो वो क्या है के शराब पिता हो ना में बहुत जादा आट तुम में आये तुम में यह तुम चल रही है अहां चल रही है तो तुम में प्रणी क्या है यह तुम और बेती तोसकी तांग खराब निए अरे इसकी तांग नहीं आप भी खोबने अराब अरे, इसका तो बसे एक्सिडेंट हो गया था? आहाँ, बसका एक्सिडेंट हो ओगा था? टांग में छोड आई थी, फिर थी दिन अस्पताल में च्वट्ट्री बना के आगई है। लेकिन इसका कोई ट्रीक्मेंट तो चल रहा होगा? कोई दवा दारू? अरे इसकी दवा बन, मेरी दवा चालू है, चलो तुम तुम ने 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 आप एक काम कीजिए, आप मेरा कंड़क्टर ड्रस यही ले आईए, क्या है कि अचानक अगर मैं आपके घर आगे ना तो आपकी बिटिया को अच्छा नहीं लगेगा, बहुत शरीफ है ना बिजार अच्छा ने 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 वो ती जरूरस से ज्यादा शरीफ है जाई, आजा प्रारे पास हमारे कायग घरा, कायग अवरा बस खड़ी है, और दारू चल रही है, तुने टायर बार कुछ बेज़ दिया, ने ने, सुन, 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 तीपक, सुन, सुन, रूख, रूख, सुन तू पेड मत गिन आम खा सीट वीट इंजिन विंजिन टायर वर्स सब कुछ अपनी जगह पे रहे हैं बस की लाइट चालू है जुगनू चालू है मतलब बस में जुगनू हो शायद एक जुगनू के इतनी लाइट नहीं होती है क्या मालूम पूरी जॉइंट फैमिली हो चुरी छुपे काम देखना अच्छा नहीं है बाइद मैनर्स काम जुगनू का है देख मैं राओं तुझे तकलिफ हो रही है अरे तो आधे गंटे पाज जाना उन्होंने एक गंटे के लिए कहा था किसने काउपले है सी ओ यू पी अली कपल एक मेल एक फीमे अबै तूने तेरी तो बुद्धी ब्रस्टो की बुद्धी ब्रस्टो की अधिए जिवाब पर शराबत गई है और इंसानों को छोड़ूंगा इनि मैं अबे घर के आटियो ने पहले ही मेरे नाक में धमकर रखा है गाउं की पुलीस पकड़ लेती तो मेरी नाक कड़ी जाती पट्टी तो मिसालत में यहां क्यों आगई तुमको तो घर पे आराम करना चीए था चोड़ी की स्कूल की फीस देनी है घर पे बैठे रहने से क्या होता है मेरी तो जिन्दगी बरबाद हो गई मैं यह सिलसला ही खतम कर देना चाहता हूं हमेशा के लिए नहीं मतलब मतलब यह कि यह तुम्हारे हिसाब किताब में जो हेड़ फेर है ना मैं उसको हमेशा के लिए धेर कर देना चाहता हूं तुम्हें जो यह कपड़े का शोरूंग खोला है बहन की शाधी में सोने की सिख़्े बाटने सब बजाएगा पाने पियोगी बटके का है ठंडा है अंधर हो ना अव 오른 खो बढ़र बढ़र बैठी बढ़र बैड़र ब्ढ। बैठी और ना? बैठी? बैड़र बैखाक ओपके? बैसाखोकी किरतम मेली? पेली.. इसके बकड़bayरबंहाना पमना चल्रतंप ीनरे मुष्किल 울ो जाता होगा ने? हरी, यह बंबू की लगती है, साज बताओ, जब भी मैं तुम्हारी बीमारी के बारे में सोचता हूँ ना, मुझे बुखार आ जाता है, मैंने बड़ी पुष्टाच की, तब जाके जानकारी हासिल हुई है, कि यह, यह अच्छा नहीं है, क्या, तुम अपने साथ बहुत मुझे जल्दी है, मैं ज़रा, सच का चहरा, कील और मुहासो का होता है, लेकिन आज, आज तुम्हें यह साथ सुनना पड़ेगा, डॉक्टरों का कहना है कि टांग काटनी पड़ेगी, जब पुरानी जाएगी, तब नहीं आएगी, वो बनावटी वाली, बनावटी वाली हाँ अधा मसली लगती है, चलना फिरना, उटना, बैटना, इंडिन टॉयलेट, वेस्टन कमोट, सब कुछ पॉसिबल है, अब, and I will tell you with the new technology, आज कल डॉक्टर लोग अचे टांग काटते हैं, जैसे के पेस्टरी, मिरा पै, कटेगा, ने, मुझे ओप्रेशन मुप्रेशन सकती हो, मैं हमारा फैमली डॉक्टर सा इलाज करवा लोगी, आप बस पैसे देते रहना, हाँ, एक लाख रुपए दोगा, हाँ, डॉक्टर, तुमको, तुमको सिर्फ में ठीक करवा, बाहर आटरिक्षा खड़ा है, चलो, अभी के अभी चलते हैं, और तुमरा आप्रेश अले ओए, यह पैसा के लेकर जाओ, किसी और को बेवकूप बनाने के काम आएगी, दोड़ना है, तो नैशनल रेस में दोड़ो, दिल्ली, मुंबई, मेरेथिन रेस में दोड़ो, पहले तुम्हारे पिटाजी पदाने किस गम में पी जाते हैं, उनको एक और मोका मत दो पीने का, तुम अपना मूप बंद रखो, मैं जीऊ या मरू, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, तुम्हें कुछ हो गया, तो मेरा क्या होगा, क्या, घर्चा तो मुझे उठाना पड़ेगा, तुमको क्या है, तुम तो भाला निकाल लेती हो, निकाल लेगा, एक मैं हूँ, जो तुमारे हर जूट को सच मन लेता हूँ, और तुमों, जो सच में यकीन ही नि धिया, भी भी नहीं दिया, वो बोला, पहले तुम मुझे पहले का पैसा दो, फिर मैं तुमें दाल चावर और तेल दूँगा, मेरे वी विरु सेटने बोला, कि पहले पैसले पैसे तो तेल जुँगा, अरे, अरे, मैं कुई भाग ना हूं किया? बबाब, आप चुलो रुदार, रुदार, पिदा होना प्रेदे दूगा ना हाँ, प्रेदे दूगा ना तो मैं थोड़ी तकलीफ देना चाहता था जो घर में है वो कम है क्या बेशर्मी के लिए माफ ही चाहता हूं लेकिन बड़ी भूक लगी थी उचल्स खुले होए हैं लेकिन में होटल में खाना पसंद नहीं करता घर का खाना पसंद करता हूं और हो सके तो घरवालों के साथ खाना पसंद करूंगा हमें किसी की हमदर्दी की कोई ज़रूत नहीं है आप प्लीज जाओ यहां से दीदी बापू बापू अब इसको हमदर्दी मस्ते बाजना भले बस के बाड़े का पैसा बात में देतेना मदर इनको अस्पितार ले जाना बाच जोरूरी है थैंक यू लेकिन अब तुम जा सकते हो मेरे यह रोज का है देखो तुम इस तरह मुझे कटिकडि रहोगी ना तो किसी दिन सब्जी समझ कर तणका लागा दूंगा और एक दिन में तुम्हारी चोरी क्या पकाड़ी कि तुम उखड़ी रहती हो हमेशा चलता है जिन्दगी है कि आम सॉरी लेकिन मुझे भड़काने वाला वो वकील था तुम्हारा जीजू दीरे-दीरे मुझे समझ में आया कि मुझे लंगडा घुडा बनाके तुम्हारे साथ शत्रंच का खेल खेल रहे हैं वैसे मुझे अब बाबो जी बाटली में उत्रा कबसे साथ साल हो गये दीदी को खुष्रेवय ओगा अब सॉरी पढ़ाई करना चाहती थी दीदी लेकिन बाबो ने विदाई कर दी उनकी जबर्दस्ती और फेर उनके ससुराल की मांगे इतनी पढ़ने लगी कि कुछी महीनों की थी मुनी जब दीदी ने तब से तुम्हारे बाबो जी ने खुद को माफ नहीं किया कि समस्कता हूं आजकर उनके दिल का बोज मैं हूं इन जिम्दारियों की वज़े से मैं शादी नहीं करना चाहती ऐसा उन्हें लगता है और तुम्हें क्या लगता है कि दर क्यों कि शादी के नाम से डरती हूं कि मेरा भी हाल दीदी जैसा ना हूं अरे तुम मिंदास बैंड बजवा बारात का अगर तुम्हारा घर राशन से दिल खुश्यों से और गोध बच्चों से ना भर दू तो मेरा भी नाम तुमाटर या सैंडल क्या मारोगी तो नहीं तुम क्योंकि तुमने मुझे पहले दिन क्या दिया थे कि तुम्हारी तरफ नजर उठा कर ना देखूं तब से मैंने भी अपने दिल को मेरा मतलब के नजरों को बहुत सवाला और आज देख लिया तो क्या हुआ मैं भी तुम्हारी तरफ देख रही हूं और ऐसे ही देखते रहूंगी हमेश्या देखो तुम कह रही हो तो फिर मैं अकदम उठा रहा हूं मेरा मतलब है कि अपनी नजर उठा रहा हूं तो मैं इस बात को पक्का समझू पक्का अब देखो भी मेरी तरह अश्या इससंतरा बारोर दर्जुट अधिपक कहा है इसंतरा बारोर दर्जुट अधिपक को निया थिपक अज संतर भी देख यह दिपाक, दिपाक, क्या होगे? क्या होगे, बोलना? अज पाता अरे बोलना, तू बाबाल मचाए ला क्यो कुछ गड़बड़गी क्या? मैंने अरीलाल को देखा प्राम बगान यह रख़बगा जढ़बबबबबबबबबबबबबबब बोलना यह वह प्राम अर्मीटन पर दोटने नामे तेरा हरी करता है चोरी हम अब इतने शरीम है और बेटा टपोरी अब तुझे अब इसको में मार कि नहीं नहीं से नहीं मेरा दिवाग संका हुआ है मैं सोच रहा हूं यह यह दोनों को तो मैं लागा हूं को यह थाटल कि टेरे चकर में वागे देखा तो किया मंजे इंचा हूं पागलो गया तुझे से इतने पैसे लिये तो मारते अबर तुमुष्टे क्यों अब। क्या है? क्या है? यूनियन ने एक फैसला किया और मुझे उस पर फिसलना है? नहीं, समल के चलना है यूनियन आपको एक और मौका देना चाहती लेकिन मेरा मसला जो है वह पुलिस तक पॉचिया है अब जब बात मेरे और पुलिस के बीच में है तो ये यूनियन ये बीच में आकर दिया क्यों करना चाहती? आपने हरीलाल को बेरहमे से पीटा पीटा नहीं मैंने क्या लगता है आपको? कि हम लोग चुप बैठेंगे, चुपी साद लेंगा पीटा नहीं मैंने हम लोग जो बजार जाते हैं तो सब्ची अबजी खरीटे ना थेले में बस उस थेले की तरह उठा दिया था खैर जो हुआ सो हुआ अब यूनियन की मांग है कि आप हरीलाल से माफी मांग लें उसे तनखा दें हर जाना भी देवन उसे नौकरी पर वापस रख लें बस इस किसम की बेतुकी मांगे मांगने के लिए ना आपको चौक के उपर सम्मान मिलना चाहिए ए इसका अंजम ठीक नहीं होगा अच्छा साब की फुपकार देखकर केज़वी मूँ खोलने लगे आपके एक्टिंग कर उडरने की एक्टिंग करने की सुरत नहीं पड़ेगी ओका मिलेगा तुम इस बार कुछ भी करने से पहले यह सोच लेना कि इस किसम का दियोवा हर मौका दिवार पर फेकी हुई गेंद की तरह है जो लोट कर तुम ही पर वापिस आएगा जिंदाबाद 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 नहीं चलेगी दाना शाही नहीं चलेगी बसंदी लाल जी हाल मज आगे निकल लो आपेगर वनेश फेरा मिसली बिया बेइड़े लेक्रास जिंदाबाद बह्तर भात जलेगी नहीं चलेगी जर्णाभाद जिंदाबाद जिंदाबाद ममज 2 जलेगी नहीं चलेगी कि में लचेतब सो तूम तुम हैं को कंदी नहीं चले Pokemon गौटाबार! nie आए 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 क्या बते सें बिना इतला किरे खुटाखे along भूर निर्मलकुमर साब ऐसब मालिकों की ताना शाही का जवाब मौज्ठूरों को देना ही पड़ता गौटाबार! गौटाबार तो आप हैं चल-चल के मालेक और कंड़क्टर भी हूँ मास्टर ओमकार्णाजी के बेटे दीपक मिस्टर दीपक मैं यहां का लेबर ओफिसर हूँ मजदूर के लिए काम करता हूँ लेकिन कुछ मालेकों की परिशानी अभी समझता हूँ और मेरे एक्सपिरिंस कहता है कि मालेक और मजदूर के बीच अगर इस तरह के हालात बहुत लंबे अर्से तक बने रहें तो इशूस बहुत ज्यादा कॉंप्लिकेट हो जाते हैं और सुलिशन मिलना बहुत मश्किल मैं सुलाह कराने की कोशिश कर सकता हूँ आपको कोई परिश्चानी बिल्कुल नहीं बलके इस जंगल राज्च के अंदर अगर आपके बात करने से कुछ मंगल हो सकता है तो इससे बढ़िया हमारे लिए कुन सी बात वही रोना है निर्मल साहब मालिक किला परवाई के वजए से चोर कोई पैसे पे डला मार गया और क्या बिल्कुल गलत बात है सारा का सारा कलेक्शन हरीलाल के पास था मेरे पास फूटी कोडी भी नहीं थी सारा कलेक्शन ये इस बात पर यकीन के न थ cessuड़िया क्यों? पूछी एंसे हरिलाल पे इन्होंने हमला किया था या ये भी जूट है दस गबाप पेश कर सकता हूँ निर्मल साब मैं अरे कोई चोर अगर मेरे याज से चोरी करकर फरार होता है और सामने आता है तो मैं क्या पूजा करूँगा उसकी हैरत की बाद तो ये है दीपा की चोरी होने के बाद भी तुमने पुलिस में कंप्लेट क्यों नहीं की सिर्फ इंसानियत की वज़े से हरिलाल चोर है इसमें उसके माबाब का क्या कसूर है उन मुड़े माबाब की शकल देखिया आपने बहुत बार सुन चुके है ये राम कहानी कोई गधा भी इस पर यकिन नहीं करेगा निर्वल साथ बिल्कुल सच बोल रहा है आप इंसानियत और शराफत की राम कहानी के उपर कभी कोई गधा यकिन कर ही नहीं सकता जबाद सम्हाल के चार पैसे चेप में आजाने से कोई बिजनेसमन नहीं बन जाता बिजनेस का सेंज दोना जाहिए अबे तू कदर कर अपने इस रंग के किसी भी रंग कंचे अपने कंदे के अपर डाल लेने से कोई भी निठलना आदमी नेता नहीं बनता सब्सक्राइब उसके लिए कुछ सोच के अंदर गैराई होने चाहिए कोई निति कुछ उसूल के अंदर विश्वात होना चाहिए दीपाग बात करता है थोड़ा अराम से सर मैं इस नेता के बच्चे से एक बात पूछना चाहता हूँ कि सब्सक्राणिस कोके पर कभी दिन राता बस चलाई शने कभी कोई बोजा उठाया है कभी जंता से ठ्टार्ट भरी वे बस कर अंदर कोई ठीकित काटी है कभी मजदु इसकल इक कभी मजदूर ही की नहीं है मजदूरों का नेता बन गया है ये कोई नेता वाला नेता नहीं है, ये लेता नेता वाला नेता है आपने हमें यहां बुलाया किसले जूते मारने के लिए अच्छे तुम बता तुम्हें क्या चाहिए इसे मस्दूर का समान करना ही होगा हरिलाल से माफी मांगनी होगी, उसे तोबारा नौकरी पर रखना होगा तब तक ये मोर्चा हटेगा ही तो आप एक काम कीजिए आप अपना बोर्या विस्त्रा लीजिए और सड़क पर रहना शुरू कर दीजिए क्योंकि मुझे आपकी शर्ते मन्जूर नहीं है बात बात पर सड़क पर उतर जाना, नारे बाजी करना, काम बंद कर देना ये बात ठीट नहीं है सिंग इन्ही कमपनी ने दो चार चुले जलाने के जम्यारी उठाई है और तुम लोग आग बढ़काने में लागे हो अब ये बताईए अब हमारी तरफ है या इनकी अब लेबर आफिस है या मालिकों के आफिस है सिंग हर आपी, हर वक्त, या तो यहाँ या तो वहाँ प्ला क्या वाई, ट्राइच, या लेफ्ट ऐसे किनारा नहीं कर सकता हर चांद का काला पेलू होता है और ये बाद थोड़ी मांदारी के साथ हम साभी को मान लेनी चाहिए ये बाद सच है कि हरी लाल पैसा लेकर भग गया लेकर इसने कहा, इसने एक घरीब मस्दूर पर बिना सबूत के इल्जाम लगा रहे हैं आप पहले मुझे शक था लेकिन आप यकीन हो गया है कितने पैसे देख खरीदा इसको जिंग, माइंड यू टॉंग और राइट पार्किंग, कैंटिंग, लाइसस, वामिट, हर मुकां पे तुम्हारे कट्स होते हैं मैं शलेस्टर, क्रिंग कीड़े ए छोड़ उसको, छोड़ छोड़ देखिये इनका जगड़ा मेरे साथ है आप अपनी जन जोखर में क्यो डालते हो, और तुमसरो तुम्हारा पंगा मेरे साथ है, इन पर वार क्यों कुछते हो हाँ मैं यहाँ पर खुले दिमाग से आया था लेकिन मैंना यह देख लिया कि सुला का संगी जो है बहरो के कानों में बजना नामुम्किन है इसलिए आज से इस विशे के अपर मेरे भी दर्वाजे है हाँ, बंद है दिपक तुम आप कुछ नहीं कर सकते आप बैठिये आपकी नियत में खोट नहीं है खोट इस कुरसी के अंदर है, बलके इस कुरसी में भी खोट नहीं है एक शरीफ आदमी इस कुरसी में बैठा नहीं कि बिचारे का काम ही बैठ जाता है, इस देश का सिस्टम ऐसा हो गया है इसलिए आप बैठिए मैं इस किसी को अपनी तरह से निप्टा हुआ कुछ बलाई भी करूँगा और जरूरत पड़ी तो धुलाई भी करूँगा कि भी हम पार घजए फफ फड़ी Burda vra कलेक साही कलेक साही मैं यी Yapinyo मैं यह जिर्दर बचिए कने पारते मैं भी हो अधर पार अभी कर दड़ने सते हम आप दोगस करे ङल काड़ी धुए में कारबन ज्यादा छोड़ रही है मेरा शक है पीउ सी गड़ बने अभी तो चेक कर अगर सर्टिफिकेट लिया था उसका यहां कोई लेना दना नहीं है लेना देना इसले नहीं है क्योंकि आपकी देल्चस्पी लेन देन में वरना टांग उठाकर टायर खर पर नहीं गट्टों के पर चलती है और यह भारत है यहां पर चुहा अतिल चट्टा गाए बकरी भीकारी कोई भी फर्स्टेट बॉक्स के अंदर गुश सकता है और यह वाइपर के साथ आपने यह जबताल और तीटल का खेल का से सिखा किसी कोटे से ट्रेनिंग लेते हैं क इसका जबाब तो आपको देना पड़ेगा यह मिठाई के डब्बे सोने के सिक्खे यह नोटों के गट्टी इसका कोई भिल समाल करते हैं कि नहीं घर के अंदर यह जीजा साले की रिष्टे का लिहास नहीं होता ना तो घर का बेदी मैं भी अच्छा बन सकता हूं सुन्दर भाई! सुन्दर भाई! सुन्दर भाई! सुन्दर भाई! है व्यह बस अच्षार भाई नहीं कर सकते हैं चापी में तुम्हें तुम्हें पता कर ये बड़ा जोखिम भरा काम किया है, तुम्हें यूनियन के आदमी हो, पकड़े जाओगे कहीं कि नहीं रहोगे, ये का मुझी कनना पढ़ेगा कि झाउ़े तुम्हें बड़ेगे हुए glimpse एक। पantसि कम कित्काउ्म पाले ये मière महीं को समते कि धरले शिए चाए उते, है आईपेगे तुम्हारे पाले ओंगे। ये तुम है झाईगे थे है गुम्हें एकशी सग्छी प्रुम्हें फů Mm yum झाल प्रिजक। प्ली एदरन कर दोगा रजे हैं 흡ग! हुआ टहाइब हुआ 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 कई हुए vice हुए हुए झाल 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 दिपाक यहां मत पढ़ूअ को लोग घर पे भी आखर सकते हैं अमे चल के कम से कम घर सेफ करना चाहिए किया जहें बहुत कमिने लोग यह कहीं चाएं कई यह कि अनुट लॡ। आपको चुर्म कारोल भूह को अपको कि एकूँन कैने गूरेंगे! आपको! एकूँ! एकूँ! एकूँ किया हर मेला क्या दोती है… आपको हमेलाल? कबारामतू लोग, हम्? आखिर क्या करके दम लोगे तुम्हाँ इसमेरा कसुर नहीं इंट का जवाब पत्थर नहीं होता ऐसा मत करो बेटा वो बेटा ही किया बाबुजी जो अपने पाप पे उठावा हाथ ना तोड़ दे अ persons मेरे बाद सुनते जायी पूलिस नहीं हाँ फोन किया था आपको अजुचांध। ब्ला आप gens ऑता अज़िय को अनुचांग्र उठ्षा आभ प्सकर अब हमें क्या पता तुम बहुरगे करते हो क्या हां का थृक्तिं और लेकिन तो undert Igor आप अपना मुह बंद रखिये अरे क्यों मुह बंद रखिये भाई साप आप जो कुछ भी कर रहे हैं भूगतना तो हम सब को पढ़ता है ना ये देख रहा है क्या हारा कड़ गया बोलो देखो देखो इस घर की औरतें पच्चे रात को बीना ढरे सो पाएंगे तीपक तुम हम सबसे छोटे हो इसलिए बाबुजी के सबसे लाड़ ले हो इस उम्र में जब तुम्हें उन्हें सहारा देना चाहिए वो तुम्हे संभाल रहे हैं कर दो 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 क मिस्टर दीपक, आपको सच मुछ वकील की जरूरत नहीं है यह नहीं सर, सिदे सिदे सच बोलने के लिए मुझे किसी वकील की जरूरत नहीं है और मुझे इस बात का भी यकीन है, कि मेरे पास उन सारे सवालों के जवाब है, जो इस केस में एहमियत रखते है सर, उस रात हम हरिलाल के मांगे लेकर दीपक जिसे मिलने गए थे लेकिन उल्टा इन्होंने हम पर ही हमला कर दिया सर, और सर, इस से पहले भी इन्होंने कई बार हमारे साथ जगड़ा किया सर, हम कसम कहा के कह रहे हैं सर, उस रात दीपक ने मारदा शुरू की, तो फिर हमने भी हाथ उठा दिया, लेकिन बचाओ के लिए, और फिर बस कंड मेरल में आए, उनकी हालत बहुत खराब थी, और उनकी जान को भी खत्रा था, मिस्टर दीपक वैसे भी गुसेल इन्सान हैं, योर अनर, मारधार पे उतराना, धंकाना, ये इनकी पहली और स्वाभावी प्रतिक्रिया होती है, ये है हरिलाल के माता पिता का एफिडेविट और मुझे तो इतना मारा के बस, पुछो मत, मुझे ड्रावर बसंतिलाल को बाद बाद पे धंकाते रहे देदी, मैं तो सिर्फ इनका घर कारीदना चाहता था, वो भी अच्छी कीमत पर, बड़े प्यार से राजी खुशी, लेकिन अनों ने गुंडे भेज दिये, मुझे जिजाओं को भड़काना बंद करो, is it done? No, no, you tell me, is it done? किसी के निजी मामले में दखल देना ठीक नहीं, ये मैं भी समझता हूँ, लेकिन एक बस मालिक की हैसियत से, Mr. Deepak का अपने पैसेंजर के साथ सुलूक कैसा था, इसका एक नमुना पेश करना चाहता हूँ, मतलब बा मेरे हाथी पकड़ लिया, कितने जगड़े होते थे इनके RTO ओफिसर से, ओफिसर की गाड़ी रूकी नहीं कि जगड़े चालू, पैसेंजर गय तेल लेने, एक बार तो RTO ओफिसर की गाड़ी की कास तक तोड़ाली नहीं, और वो शरीफ ओफिसर इस अदालत में गवाही देने के लिए नहीं आना चाहते, क्योंकि ये, दीपक उनका साला है, दीपक को हो नहीं, उन्हें इस रिष्टे का लिहाद सरूर है, एक और बात, योर आउनर, दीपक के दूसरे जीजा जी वकील है, और ये सोचने वाली बात है, कि एक वकील जीजा, अपने साले का केस क् I think your honor, he is a social outlaw. Mr. दीपक, आपको कुछ न कुछ तो बोलना ही पड़ेगा. Mr. अब मैं क्या बोलू, सरकार कोट में आकर तो मुझे पहली बार ये मालू पड़ा है, कि सच बोलने के लिए सच काफी नहीं होता है, उसके लिए सबूतों को जरूरत पड़ती है, और ऐसा सच जो सिर्फ दो आदमियों की बीच हुआ हो, उसको तो भगवान भी साबित न नहीं कर सकते हैं, ये धोबन, ये हरिलाल, ये बिल्डर, ये मवाली ये कारे करता, जो ने ने मेरे घर में काफी तोड़ फोड़ की, मैं चाहूं तो इनके इल्जाम पलड़कर इनके पर दोगुना लगा सकता हूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे मालू उसे टटोल टटोल कर किसी हाथी को देखाओ, किसी को उसके चार पाउं जो है, मैं अपके चार बंबू नजर आते हैं, तो किसी को उसकी पूछ जाड़ू, मेरे दुश्मनों की चुपती हुई महकती महपत, उनको चार गुना जादा शहर से लेकर जंगलों तक दोड़ा अगर दी जाएगी, तब जाकर उनको होश आएगा, लेकर उसके लिए मुझे आपको सारी बाते जो हैं, सारे किस से पूरे बताने होंगे, घर के, शहर के काम के, बस के. देख लिया अपने अपने लाट प्यार का नतीजा, उसकी वज़े से इस सुम्र में भी क्या क्या सहना पर रहा है आपको, सुन लिया बाउजी, सुन लिया आपने, अरो खड़ी-खड़ी मूँ क्या देख रही हो, लाओ, अलमारी किचाबी लाओ, मैं ओफिस का किराया, द निकलवाने पड़ेंगे, आप क्यो निकालेंगे बैंक से पैसे, जो करें वो भुकते है, देखा बाबुजी, देखा आपने, अगर आपने ये मकान बेच दिया होता तो आज ये नौपत नहीं हाती, और चार पसे हाथ में होते, चार घर में होते, चार मुठी में होते, ल बोज को कैसे हलका करना है, मैं अच्छी तरह जानता हूँ, सर ये दो अर्जी आई हैं, इजाज़ होते हैं, लेबर ओफिसर, निर्मल कुमार, यूनियन लीडर सिंग और तीपा के बीच मैंने सुलाह कराने की कोशिश की, ये तब की बात है, यूर उनर, सिंग ने मुझे बेहाद उठाया, मुझे मारने चला था वो, लेकिन दीपा की समझदारी और इमानदारी से, मैं इतना प्रभावित हुआ, यूर उनर, कि एक लेबर ओफिसर होने के बाद भी, मैं एक मालिक के तरफ तारी करने चलाया, और लोग दिमाग से काम लेते हैं, ये दिल से दुनिया से उलचते हैं, बसिए ये खराबी है, जब गुसा होते हैं, जब प्यार करते हैं, बड़ा खटावित है इनसान साब, बिलकुल कच्चे पक्याव की तरफ, लेकिन वो जानता है, कि जब यह भड़के हैं, तब यह हमार अरे मेरी और हरीलाल की तो कई गलतियों पर इन्होंने मामूली डांट अपट करके हमको रफार रफार करके माफ कर दी आज तक तक तुम्हें सिंग साप के डर से खामोश रहा और वहीं भी जानता हो कि शायद इन से पंगा लेना मुझे भारी पॉन सकता है लेकिन इस शरीफ इनसान की इनसानियत लगन और मिठास भुजियां तक खीश लाई और आज मैं ये तमाम हिम्मत को जोड़ के बोल सकता हूँ ये सिंग नहीं हमारे माले की बस को तोड़ा, मुझे को माले की कोशिश की और ये साथ साथिस ही साथ प्लानिंग थी ये की मां पर ही किसी काम से यूनियन के आफ ज़िस मे गया हम unified कि सिंग अपने जूनियस के साथ बढ़ के पारी कर रहा था साथिश कर रहा था मेरे सिक देने के लिए साथ इस इस मामले को एंसानियत के जथ़ए से देखने की कोशिश की है थोस्थ जबूतों की कमी दोनों तरफ से थी और फैसला लेना मुश्किल काप था लेकिन न्याय की शुरुआत कानून की किताबों से नहीं सद विवेक से होती है इस अदालत ने भी वही कोशिश की है अदालत दिपक को एक इशा देती है दुनिया मेरे साथ भला करेगी क्योंकि मैं दिल का भला हूँ ऐसा मानकर चलना गलत है क्योंकि सांड जब चलके आता है तो वो सामने वाला आदमी शाकाहारी है या मासाहारी ये नहीं देखता गजेंदर सिंग ने दिपक पर जो जान लेने के इल्जाम लगाया है अदालत उन्हें बेवनियाद मानती है और दिपक को बेकसूर खेराती है अरे ये तो नहीं से भी ज़्यादा नहीं लग रही है ये आपने इतना खर्चा कैसे किया ये इतने पैसे कहां छुपागर रखे थे आपने कुछ पाया कुछ खोया अब अपना घर सिर्फ अपना नेरा कई लोगों का आशियाना बन गया है घर भीज दिया क्या मुझे घर नहीं तू चाहिए क्योंकि कोई घर तेरे दिल जितना बड़ा नहीं हो सकता मरते वक्त क्या कमाया कितना कमाया ये सब हिसाब लगाऊंगा या तेरी ये खुशाल आँखें देखकर शांती से मरूंगा इसा क्यों बोलते बाबुजी तुम सोचते हो मेरी सबसे बड़ी दौलत वो अपनी कमाई से बनाया हुआ घर है नहीं बेटा मेरी सबसे बड़ी दौलत तो तुम हो तुने मेरे लिए बहुत किया है थोड़ा मुझे करने दो कितनी यादे बसी हैं उस घर में यादे घर में नहीं दिमाग में बसी हैं ऐसे मुकाम आते रहेंगे एक बात याद रखो जहां सवेरा हो वहीं बसेरा होना चाहिए जहां सच्चे रिष्टों का बसेरा है वहीं सवेरा है हुआ है वहाँ हाँ हाँ वहाँ हुए है आख एग एग दो अगया तो पर बेटी तुम्हें टिकेट लेने की क्या जरूरत है आज से ये बस तुम्हारी और बस का मालिक भी तुम्हारा आओ जी मनी भी है, हनी भी है मनी भी है, हनी है मनी भी है, हनी है दिल में थेला… एंधनी भी है या jadi ja dare और तरह कोई धरन करते है चल चल नढ़ कमाल करते है चल चल ना चल कमाल करते है जब से नहीं है मनी से निगाहे हनी में बोला है फैला के बाहे कम रखे क्यो मझ thore gi बात अँ़ में प्यार की प्यार में इगनूर जी चल्ना-चल्ना चल्-चल्-चल कमाल करते है हमको दुहाबत है तुमसे ओप्यारी अब जा रहेंगे किनारी किनारी क्या कर दिया हुजूर जी आया हमें कुरूर दी अब ना जाना छोड़के जानाना हमसे दूर दी यू हमसे बहके सवाल करते है चलना चलना तवाल करते है चलना चलना तवाल करते है मनी भी है, हनी भी है मनी भी है, हनी भी है मनी भी है, हनी है, दिल में ठुदा ठंठनी भी है या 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 यो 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 देखेंगे होगा दो फिर से कोई धमाल करते हैं चलना चलना कमाल करते हैं झाल झाल